नमस्कार। महापुरुषों का कहना है कि कविता हमें बेहतर इंसान बनने में सहायता करती है। इसलिए ये ज़रूरी लगता है कि कविता सब तक पहुँचे, सब कविता को जाने और समझें। विशेष रूप से हमारी युवा होती पीढ़ी, अर्थात किशोर बच्चे कविता से निकटता बनाएँ तो एक बेहतर समाज के निर्माण में उनकी भूमिका सार्थक हो सकती है। किंतु ऐसा तभी संभव है जब हम ये जान लें कि कविता है क्या। कविता का एक छोर जहाँ कल्पना को आकाश की ऊंचाइयों तक ले जाने की क्षमता रखता है, वहीं जीवन का यथार्थ कविता को धरातल पर लाकर खड़ा कर देता है। यही अंतर्विरोध ही कविता का जनक है। कविता का भाव जगत छात्रों के लिए हमेशा से जिज्ञासा का कारण बनता रहा है। इस श्रृंखला के कार्यक्रमों में उनकी इन्हीं जिज्ञासाओं का उत्तर खोजने का प्रयास किया गया है।
साथियों नमस्कार। कवि और कविता श्रृंखला के अंतर्गत आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं समकालीन कवि अरुण कमल और उनकी कविताओं पर आधारित ये कार्यक्रम। अरुण कमल की दो कविताएँ पाठ्यपुस्तक में शामिल हैं। पहली कविता का शीर्षक है नए इलाके में और दूसरी कविता है खुशबू रचते हैं हाथ। ये दोनों कविताएँ एनसीईआरटी की कक्षा नौ की Hindi की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग एक में संकलित हैं। इन कविताओं से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालने के लिए आज हमारे बीच उपस्थित हैं डॉक्टर अजय तिवारी। डॉक्टर अजय तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग में लंबे अरसे से अध्ययन अध्यापन करते रहे। भाषा, साहित्य और आलोचना के क्षेत्र में महत्वपूर्ण हस्ताक्षर हैं। उनसे चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर हरिमोहन शर्मा। डॉक्टर शर्मा दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं। भाषा, साहित्य शिक्षण में उनका विशिष्ट योगदान है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
नमस्कार मित्रों, आज हम समकालीन काव्यधारा के महत्वपूर्ण कवि अरुण कमल और उनकी दो कविताएँ नए इलाके में और खुशबू रचते हैं हाथ पर चर्चा करने जा रहे हैं। अरुण कमल समय, समाज, जीवन की विडंबनाओं को अपनी सरल भाषा में ऐसा रच देते हैं कि कविता मार्मिक बन जाती है। इन पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं डॉक्टर अजय तिवारी। डॉक्टर तिवारी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
डॉक्टर तिवारी, क्या अच्छा हो कि सबसे पहले आप अरुण कमल जी का संक्षिप्त जीवन परिचय दे दें, उसके बाद फिर कविता पर चर्चा करेंगे।
ठीक है डॉक्टर साहब। अरुण कमल रोहतास ज़िले में पैदा हुए बिहार में और आगे वहीं पटना में प्रोफेसर बने अंग्रेज़ी के और अभी एक कॉलेज में अंग्रेज़ी के प्रोफेसर के रूप में काम कर रहे हैं।
जी। जी। हम्म। अच्छा।
उन्होंने अपने आसपास के जीवन को बहुत नज़दीक से देखा और समकालीन कविता के उन गिने चुने कवियों में हैं जिन्हें समाज के निम्न मध्यवर्गीय और ग्रामीण जीवन की भी जानकारी है।
हम्म।
इसलिए बहुत से ऐसे अछूते प्रसंग अरुण कमल के साहित्य में आते हैं जो दूसरे के यहाँ नहीं आते हैं।
जी।
जैसे सबसे पहले कवि थे अरुण कमल जिसने बिहार से पंजाब जाके खेतों में मजदूरी करने वाले लोगों पर कविता लिखी थी।
अच्छा।
इसी तरह बिहार में एक ऐसी अद्भुत चोरी की कहा कविता लिखी थी उन्होंने कि चोर घर में घुसा सेंध लगा के जान जोखिम में डाल के और गया और एक उस पर छींके पर केवल भात थोड़ा सा रखा हुआ था, उसने वो भात उठाया और खा लिया और खा खा के भाग गया। और कविता अंत होती है कि वो तो पकड़ा ही जाता अगर उसने डकार को रोक नहीं लिया होता। तो आप देखें ये गरीबी जहाँ आदमी केवल भात चुराने के लिए जान जोखिम में डाल लेता है, तो ऐसे बहुत मामूली लोगों के जीवन प्रसंग इस कवि ने अपनी कविता में उठाए हैं।
जी।
तो अरुण कमल बहुत संवेदनशील कवि हैं और वो जीवन के यथार्थ ब्यौरों को इकट्ठा करते हैं और उनके आधार पर कविता लिखते हैं और इसीलिए उनकी बड़ी महत्वपूर्ण पहचान बनी और साहित्य अकेडमी पुरस्कार तक उन्हें मिला है। बाकी तो बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं।
अच्छा अच्छा।
तो ये अरुण कमल का कवि व्यक्तित्व है।
क्या बात। डॉक्टर साहब, आपने अरुण कमल का बहुत अच्छा परिचय दिया। अब उनकी जो दो कविताएँ हैं उसमें पहली कविता का पाठ करें आप, नए इलाके में जो कविता लगी हुई है उसका पाठ कर दें और उसके बाद थोड़ी व्याख्या उसकी बता दें।
जी डॉक्टर साहब। जी जी। जी डॉक्टर साहब। नए इलाके में, इस नए बसते इलाके में जहाँ रोज बन रहे हैं नए नए मकान, मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूँ। धोखा दे जाते हैं पुराने निशान। खोजता हूँ ताकता पीपल का पेड़, खोजता हूँ ढहा हुआ घर, और ज़मीन का खाली टुकड़ा जहाँ से बाएँ मुड़ना था मुझे, फिर दो मकान बाद बिना रंग वाले लोहे के फाटक का घर था एक मंजिला। और मैं हर बार एक घर पीछे चल देता हूँ या दो घर आगे थकमकाता। यहाँ रोज कुछ बन रहा है, रोज कुछ घट रहा है, यहाँ स्मृति का भरोसा नहीं। एक ही दिन में पुरानी पड़ जाती है दुनिया, जैसे बसंत का गया पतझड़ को लौटा हूँ, जैसे बैसाख का गया भादों को लौटा हूँ। अब यही है उपाय कि हर दरवाज़ा खटखटाओ और पूछो, क्या यही है वो घर? समय बहुत कम है तुम्हारे पास। चला आ रहा पानी, ढहा आ रहा आकाश, शायद पुकार ले कोई पहचाना ऊपर से देखकर।
क्या बात है। डॉक्टर साहब, आपने नए इलाके में कविता का बहुत सुंदर पाठ किया।
जी डॉक्टर साहब।
अब इसके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन पर अगर प्रकाश डाल दें तो बहुत अच्छा रहेगा।
जी डॉक्टर साहब, इस नए बसते इलाके में जहाँ रोज बन रहे हैं मकान, नए नए मकान, मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूँ।
जी।
अब देखें, ये नए नए मकान जिस इलाके में बस रहे हैं, यानी आज की भाषा में वहाँ विकास हो रहा है और विकास के कारण, और विकास इतना तेज हो रहा है कि जगह जगहों की पहचान गुम हो जाती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
और इस पूरी कविता में आप देखेंगे इसी तरह जगहों की पहचान गुम होती है और उन जगहों को जानने वाले या उस जगहों को पहचानने वाले आदमी की भी पहचान गुम होती है। इस मनुष्य की गुम होती हुई इस पहचान की विडंबना यहाँ उद्घाटित की जा रही है।
हम्म हम्म। जी जी।
धोखा दे जाते हैं पुराने निशान। अब आप देखें कि पहचान निश्चित चीजों से बनाई जाती है, लेकिन नए वो निश्चित चीजों का इस अंश में उल्लेख किया गया है, जैसे पीपल का पेड़, ढहा हुआ घर, जमीन का खाली टुकड़ा।
हम्म। अच्छा। जी।
तो इन निश्चित चीजों से पहचान बनाई जाती है, लेकिन विकास की इस आंधी में चीजें निश्चित नहीं हैं, कोई चीज निश्चित नहीं है।
हम्म हम्म। जी जी जी।
तो इस अनिश्चय और इस गति का, यानी इस रफ्तार का वो उल्लेख करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अब देखें आप, धोखा दे जाते हैं पुराने निशान, खोजता हूं ताकता पीपल का पेड़।
जी जी जी। हम्म हम्म।
अब ये पीपल आप जानते हैं पवित्र वृक्ष माना जाता है और पीपल को काटने की मनाही है।
जी जी जी। हाँ।
अरुण कमल के मित्र कवि राजेश जोशी ने इस पर एक कविता लिखी है, क्योंकि पीपल को काटा नहीं जा सकता क्योंकि यह धर्म के विरुद्ध है और अनादिकाल से पीपल एक पवित्र वृक्ष की तरह हमारे समाज में स्वीकृत रहा है।
जी। अच्छा। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी।
तो ये पवित्र परंपरा का प्रतीक है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
पर यहाँ इसमें कहा गया है कि खोजता हूँ ताकता ताकता पीपल का पेड़।
पीपल, अगर पीपल का पेड़ है तो पीपल का पेड़ खड़ा है, उसको मनुष्य की तरह कल्पना कर रहे हैं कि वो ताक रहा था, देखता था, पीपल का पेड़ देखता था।
जी। हम्म। अच्छा। अच्छा।
अगर पवित्र चीज है तो वो सजीव है और पीपल को सजीव माना जाता है।
अच्छा। जी। जी। जी जी जी।
तो ताकता पीपल का पेड़, खोजता हूं ढहा हुआ घर, एक टूटा फूटा घर था उसको खोजता हूं।
जी। आहा। हम्म।
तो अब न वो पीपल का पेड़ दिखाई देता है न टूटा फूटा घर।
अच्छा। हम्म।
टूटा फूटा घर किसका होगा?
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
किसी गरीब आदमी का होगा।
हम्म।
तो ऐसा विकास हो रहा है जो एक तरफ हमारी भव्य परंपरा को नष्ट कर रहा है और दूसरी तरफ साधारण निर्धन मनुष्य का घर उजाड़ रहा है, उसको भी नष्ट कर रहा है।
हम्म। जी। जी जी जी।
ऐसा विकास चल रहा है।
हम्म हम्म।
तो ये विकास किन चीजों को नष्ट कर रहा है, इसकी तरफ कवि ध्यान आकर्षित करना चाहता है।
हम्म। जी जी।
और जमीन का खाली टुकड़ा जहां से बाएं मुड़ना था मुझे, यानी जो निशान अब तक बनाए गए थे वे सब बदल गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये परिवर्तन किस तरह अनिश्चितता पैदा करता है, आप ये देखें।
हम्म।
बाकी तो वो विवरण है कि दो मकान के बाद रंग वा, वो लोहे के रंग वाला फाटक था, हमें वहीं तक जाना था, वो एक मंजिला मकान था, ये विवरण है।
जी। हम्म। हाँ हाँ।
लेकिन प्रतीक उन दो तीन चीज़ों में बहुत गहरा है कि मतलब तब से यहाँ तक।
हाँ। जी।
और मैं हर बार एक घर पीछे चल देता हूँ या दो घर आगे ठकमकाता।
वाह।
ये जो पुराना आदमी है उस नए इलाके में कैसे चकमका जाता है, लेकिन कैसे उलझन में पड़ जाता है और उलझन में पड़ के ठिठकता है और ठिठक के कैसे एक मतलब परेशान होके एक कदम एक घर आगे जाता है, दो घर पीछे जाता है, वो खोज रहा है बेचैन होके।
जी। हम्म। हम्म।
इसमें उसकी बेचैनी, व्याकुलता, ठिठक, ये उलझन दिखाई पड़ती है।
हम्म हम्म। हाँ, मतलब ठकमकाता में उसने दो क्रियाओं को एक साथ जोड़ दिया है।
हाँ, उलझन और ठिठकना, तो कैसे वो भटक रहा है खोजता हुआ पता, इसका चित्र उभर आता है इस छोटे से वर्णन से।
जी। हाँ। हम्म। जी।
यहाँ रोज कुछ बन रहा है, रोज कुछ घट रहा है, यहाँ स्मृति का भरोसा नहीं।
हम्म। हम्म।
अब ये जो स्मृति है, अब अगर रोज जो चीज़ कल थी हमने उसके आधार पर पहचान बनाई, तो स्मृति क्या चीज़ है?
जी। जी।
बाहर जो चीज़ें हैं दुनिया में, उनकी जो हम पहचान बनाते हैं वही हमारी स्मृति होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी बाहरी दुनिया की हमारे द्वारा बनाई गई पहचान ही हमारी स्मृति होती है।
हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि जो चीज़ अभी घटित नहीं हुई है, जो चीज़ है नहीं, हम उसको स्मृति में नहीं ला सकते, हम उसको स्वप्न में ला सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो स्वप्न का विपरीत है स्मृति।
स्मृति।
स्मृति हमेशा पहले से मौजूद चीज़ों की होती है, हम उनको पहचानते हैं, उनको याद कर रखते हैं।
हम्म। हम्म। याद कर लेते हैं। जी जी।
ठीक है। तो जहां रोज कुछ बन रहा है, पहले नहीं देखा और जो था वो घट रहा है, वहाँ स्मृति का भरोसा नहीं कर सकते।
हम्म। हाँ। हाँ। नहीं कैसा बिल्कुल।
और स्मृति मनुष्य की बहुत बड़ी शक्ति है।
जी, जी।
स्मृति हमें इतिहास से जोड़ती है और स्मृति हमें अपने समाज से भी जोड़ती है।
हुँ। हुँ।
इस तरह इतिहास, समाज, हर चीज से मनुष्य को विच्छिन्न कर देने वाला परिवर्तन हो रहा है।
हुँ। जी, जी।
एक ही दिन में पुरानी पड़ जाती है दुनिया। तो ये परिवर्तन की तीव्र गति है।
हुँ। हुँ।
कहते हैं कैसी, जैसे वसंत का गया पतझड़ को लौटा हूँ।
हुँ।
वसंत और पतझड़ में अगर आज के युवकों को समझने, समझना हो तो कहें जैसे फरवरी बसंत शुरू होता है और अप्रैल में पतझड़ आता है, तो मुश्किल से दो महीने का फासला है।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। जी, जी।
लेकिन ऐसा लगता है कि दुनिया इतनी बदल गई, एक दिन में दुनिया ऐसी बदल गई कि बसंत की हरियाली में आए थे और अब पतझड़ का उजाड़ है।
हुँ।
ऐसे ही वैसाख में आए थे और भादों में, वैसाख मतलब जब गर्मी खत्म होने वाली होती है तो भी बड़ा सुंदर मौसम होता है, लेकिन अब भादों में आए जब भयंकर बारिश हो रही है, भयंकर बारिश है ना, भादों, भादों मतलब बारिश।
जी। जी, हाँ। हुँ। हुँ, मानसून का वक़्त जिसे कहते हैं। हुँ, जी, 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 जी।
अच्छा, और इस भादों से आगे की पंक्ति का सम, पंक्तियों का संबंध है, लौटा हूं।
हुँ। जी। हुँ।
अब यही है उपाय कि हर दरवाजा खटखटाओ और पूछो क्या यही है वो घर। अब यहां उसकी व्याकुलता और बढ़ गई है कि उसको जहां जाना है उसको खोज रहा है कि क्या यही है वो घर, हर दरवाजा खटखटा के पूछो।
हुँ। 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 हुँ।
और इस तरह से आप देखें कि सारा वातावरण अजनबी हो गया है, है ना, क्योंकि कि निश्चित नहीं है कि इस दरवाजे पर वही चीज मिल जाएगी।
जी, जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब इसके बाद देखें आप कि समय बहुत कम है तुम्हारे पास, आ चला पानी, ढहा आ रहा आकाश।
जी। हुँ।
अब यहां आकाश का प्रयोग जैसे ठकमकाना का प्रयोग था, ये बताने के लिए वो किस इलाके का है, एक पिछड़ा हुआ इलाका है।
जी। हुँ। हुँ।
यहां आकाश का प्रयोग ये बताने के लिए है कि ये किस व्यक्ति का है, ये कौन सा व्यक्ति है जो खोज रहा है।
हुँ।
आकाश कहता तो ये मैं कवि होता।
हुँ।
यहां जो आकाश है ये बताता है कि वो कवि नहीं है, एक कोई मामूली सा आदमी है, सीधा साधा देहात से आया आदमी है, तो कम पढ़ा लिखा आदमी है, साभिप्राय प्रयोग है।
हुँ। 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 माने साभिप्राय प्रयोग किया गया है।
आकाश चला चला आ रहा पानी, तो पानी चला आ रहा माने अभी भादो था ना, तो भादों को लौटा हूं तो पानी, ये पानी प्रतीक है कि पानी आएगा तो आप भीग जाएंगे, माने अपने रक्षा का आपके पास कोई उपाय नहीं है, क्योंकि जहां जाना था वहां आप पहुंच नहीं पाए, और इस तरह पानी टूट पड़ेगा जैसे आकाश ढहा चला आ रहा है।
हुँ, जी। हुँ। जी। हुँ। जी, बिल्कुल। जी, जी। हुँ। क्या बात है!
अब वहां मकान ढहा था, यहां आकाश ढहा है।
जी। आहा!
तो विकास ने पहले जैसे एक आदमी के मकान को ढहाया, अब वो पूरे वर्तमान को ढहा रहा है।
हुँ।
तो विकास के इस विनाशकारी रूप को चित्रित किया उन्होंने, यानी एक आसन्न संकट है।
हुँ। हुँ।
आसन्न संकट का मतलब संकट आ पड़ा है, अब समय नहीं है, बचने की कोई गुंजाइश नहीं है।
हुँ। जी, जी, जी।
अब ऐसे में एक ही काल्पनिक उम्मीद है कि शायद कोई पहचान ले और दूसरी मंजिल के अपने मकान से देख के तुम्हें आवाज दे दे।
हुँ। हुँ।
और इस तरह मतलब खतरे की गंभीरता को, खतरे की गहनता को वो व्यक्त करते हैं।
आ। हम्म।
इस तरह विकास की विडंबना इस कविता का मूल है। और आप देखें यहाँ कि शुरू में इलाके की पहचान गुम हुई थी और यहाँ कोई पहचानता नहीं, यहाँ मनुष्य की पहचान गुम हुई है।
मूल है। हम्म। हम्म। जी जी जी।
जो विकास मनुष्य की पहचान गुम कर दे, उस विकास का मानवीय रूप संदेह में होगा।
हम्म। हम्म।
कवि ये बताना चाहता है।
जी जी जी। वाह डॉक्टर साहब, ये जो नया इलाका उसने यहाँ दिखाया है जो हमारे समाज में निरंतर उभर रहा है, मैं इसी से एक छोटी सी जिज्ञासा, एक प्रश्न मेरे मन में है कि समय बहुत कम है, इसी कविता में एक कहा गया है कि समय बहुत कम है तुम्हारे पास, इसमें समय बहुत कम है से क्या कहना चाहता है?
जी डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब। हम्म। वही अभी जो मैंने बताया आपको कि संकट इतना, विकास इतनी तेज हो रहा है कि तुम्हारे पास बचने के लिए समय नहीं है।
जी। हम्म। अच्छा।
तो संकट इतना गहरा है और इतना तेज है कि आ पड़ा है, जैसे आकाश टूट के गिरने वाला है।
हम्म।
अब इसमें तुम बचोगे कैसे?
मतलब सावधान करना चाहता है।
सावधान करना चाहता है, लेकिन सावधान इस मनुष्य के बहाने वो ध्यान खींचना चाहता है विकास के इस स्वरूप पर, जो स्वरूप विनाश लेकर आ रहा है।
अच्छा। हम्म। अच्छा, वाह।
और वो विनाश इतना तेज है कि बचने के उपाय की गुंजाइश नहीं है।
हम्म।
समय बहुत कम है तुम्हारे पास, यानी इतनी तेज विकास है कि उसको अगर तुरंत नहीं रोका गया तो सचमुच समय बहुत कम है।
जी जी जी। क्या बात है। हम्म। क्या बात है। डॉक्टर तिवारी, आपने पहली कविता का बहुत अच्छा विश्लेषण किया। अब हमारे पाठ्यक्रम में जो दूसरी कविता लगी है उसका पाठ कर दें तो बहुत अच्छा रहेगा।
हाँ डॉक्टर साहब, दूसरी कविता है खुशबू रचते हैं हाथ।
जी।
कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद, बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे पिटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। यहीं इस गली में बनती हैं मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ। इन्हीं गंदे मोहल्ले के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रातरानी अगरबत्तियाँ। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ।
बहुत अच्छा पाठ किया डॉक्टर तिवारी आपने। अब इस कविता की व्याख्या कुछ कर दें तो बेहतर रहेगा।
जी डॉक्टर साहब, आप देखें पहले तो इसमें खुशबू रचते हैं हाथ, तो कविता केंद्रित है हाथ पर, और यही पंक्ति जो है ये बार बार दोहराई जाती है।
जी। हाँ।
यही इस कविता का मूल कथ्य है, मूल सार तत्व है, यही इसका संदेश भी है।
हम्म। जी।
तो मर्म है जिसको कहते हैं।
हम्म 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 हम्म।
हाथ आप जानते हैं मनुष्य के कर्म की इंद्रिय है, कर्मेंद्रिय है, श्रम की इंद्रिय है, श्रमेंद्रिय है, और हाथ के कारण ही मनुष्य दूसरे प्राणियों से अलग मनुष्य बना, इसलिए हमारे मनुष्य होने की पहचान हमारा हाथ है।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
इस हाथ से हम कर्म करते हैं, सृजन करते हैं, और मनुष्य का ये सृजन होता है, निर्माण होता है, ये हमेशा आनंददायी होता है, क्योंकि ये ये हितकर होता है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
निर्माण कभी भी हानिकर नहीं होता।
जी।
हाथ से किया गया निर्माण मनुष्य के लिए, समाज के लिए लाभकर है, इसलिए आनंददायी है।
जी।
अब आप देखें कि पहले अंश में जहां गलियों, नालों और कूड़े करकट के बाद जो लोग रहते हैं, उनका इलाका कैसा, टोला कैसा है, बदबू से फटता जाता टोला है जहां बदबू ही आती रहती है।
हम्म। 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 जी जी। जी जी जी।
कोई दूसरा आदमी जाता है तो उसका हाल खराब हो जाता है बदबू की वजह से।
हम्म। जी जी जी।
तो उनका परिवेश गंदा है, शहर से दूर है, क्योंकि नालों, गलियों, कूड़ा करकट के बाद है।
जो हाथ से काम करते हैं उन लोगों का।
जो हाथ से काम करने वाले लोग हैं उनका परिवेश ऐसा है, यानी जिसको स्लम कहते हैं, गंदी बस्ती कहते हैं, ऐसे इलाके में वो रह, रहते हैं और काम क्या करते हैं, खुशबू रचते हैं।
क्या बात। हम्म। जी। हम्म। जी। हाँ।
जैसा हमने देखा कि कविता में आगे अगरबत्तियां बनाते हैं तो खुशबू रचते हैं, तो खुद गंदगी में रहते हैं लेकिन खुशबू रचते हैं, समाज के लिए, हाँ, दूसरों के उपयोग के लिए खुशबू रचते हैं।
जी। हाँ। हम्म। पर समाज के लिए अच्छा काम करते हैं, दूसरों के उपयोग के लिए। जी।
उसके बाद आप देखें कि यहाँ तो जैसे बाहर से आप जा रहे हैं, आपने दूर से बस्ती देखी और बस्ती का वर्णन किया।
हम्म। जी।
इसके बाद दूसरे अंश में आप देखें कि उसको थोड़ा नज़दीक से देखा गया है।
हम्म। जी।
उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के, अब उभरी नसें मतलब जो श्रम करते हैं उनकी नसें उभर आती हैं और नाखून घिस जाते हैं उस काम में, बराबर, क्योंकि लगातार अगरबत्तियां बनानी हैं।
जी। जी। हम्म।
और इसके बाद का जो बिंब है बहुत खूबसूरत है, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, नए नए हाथ का मतलब है छोटे छोटे बच्चे इस काम में इन्वॉल्व हैं, शामिल हैं, नए नए हाथ हैं।
जी। हाँ, अच्छा अच्छा।
और उनके नए हाथ कैसे हैं, पीपल के पत्ते से।
जी। हम्म।
यहाँ जो पीपल के पत्ते, पीपल के पत्ते आपने देखे होंगे, वो हिलते हैं चंचल गति से और चमकते हैं, बड़े खूबसूरत लगते हैं।
हम्म। जी। हाँ। जी जी। जी जी।
तो ये जो चंचल सुंदर हाथ हैं, चमकदार हाथ हैं, नन्हे नन्हे हाथ हैं, ये नए नए हाथ भी ये करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन और ये हाथ कैसे हैं, जो जूही की डाल जैसे खुशबूदार हैं। तो ये सारी चीज़ है।
हम्म। हम्म हम्म।
और जख्म से पटे हैं, कटे पिटे हैं।
जी।
तो ये जो श्रम करने वाले हाथ हैं ये घायल हैं, क्षत विक्षत हैं, यातना सह रहे हैं।
हम्म। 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 जी।
तो यहाँ उसका बहुत नज़दीक से श्रम करने वाले हाथों को नज़दीक से देखा गया है और इस हाथ के जरिए उस मनुष्य का पूरा चित्र या उन मनुष्यों का पूरा चित्र हमारी आंख के सामने आ जाता है।
हम्म। जी जी जी। जी। हम्म।
ये उस कला की विशेषता है कि कहने को तो विवरण है, लेकिन उसके भीतर से ये जो बहुत ही मार्मिक चित्र है उभर आता है।
जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ यहीं इस गली में बनती हैं मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां।
जी।
आप देखें तो ये जो गंदे लोग हैं, गंदे कहे जाने वाले लोग हैं, ये अगरबत्तियाँ बनाते हैं तो बदबू में रह के खुशबू की रचना करते हैं।
हम्म। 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 जी।
जब आप यहाँ तक आते हैं, बाकी तो वाक्य का अर्थ तो स्पष्ट है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन जैसे ही आप ये देखते हैं यहाँ आके फिर सारी बात को वो एक निष्कर्ष की तरफ ले जाते हैं।
हाँ ठीक है। हम्म। ले जाते हैं जी।
सीधे कोई सन उपदेश नहीं देते, संदेश नहीं देते, लेकिन ये पढ़ने के बाद, जब उनकी दुर्दशा का ये सब देखने के बाद लगता है कि ये जो बदबू में रह के खुशबू रच रहे हैं, यानी श्रम करने वाले लोग हैं, उनकी ऐसी दुर्दशा क्यों है?
जी जी जी। हम्म। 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 हम्म।
और जैसे ही आपके मन में सवाल आता है कि ये रचना करने वालों की दुर्दशा क्यों है, वैसे ही आपके मन में ये एक भावना पैदा होती है कि दुनिया को हमें बदलना चाहिए, ऐसा बनाना चाहिए जो सुंदर हो, यानी जो श्रम करने वाले लोग हैं, जो दूसरों के लिए खुशबू रचने वाले लोग हैं, उनका जीवन भी सुंदर हो, सुखी हो, यानी दुनिया उनके अनुसार, उनके, उनके अनुकूल बदली जाए, ऐसी दुनिया बनाई जाए, ये भाव पैदा होता है।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। जी।
इस तरह कवि हमें प्रकारांतर से एक चेतना देता है।
हम्म।
और अंतिम बात इसके बारे में यह कहनी चाहिए कि आप देखें कि जब ये कह, जब ये भावना आती है तो खुशबू रचना मूल्यवान गुण है, स्थायी गुण है, लेकिन उनका बदबू में रहना स्थायी गुण नहीं है, उनकी पार्श्विक स्थिति है, इसलिए इसको बदलना जरूरी है, कवि यह बताता है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। ज़रूरी है। क्या बात है। डॉक्टर साहब, इन दोनों कविताओं का संक्षेप में मूल संदेश क्या है?
डॉक्टर साहब, मूल संदेश दोनों में यह है कि आप देखें कि एक, एक में बताया जा रहा है कि ऐसा निर्माण है जो मनुष्य के विरुद्ध है, और उसी का दूसरा पक्ष यह है कि जो श्रम कर रहे हैं, यानी जो निर्माण कर रहे हैं, वो कैसी दुर्दशा में रहते हैं।
जी। बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म। आ जी।
उसके दो अलग-अलग आयाम हैं, इसलिए परिवर्तन की दिशा का ये वो करते हैं, ठीक है।
संकेत।
लेकिन इसके साथ-साथ एक छोटी सी चीज़ और कह देनी चाहिए कि निम्न वर्ग की जिस स्थिति का इन्होंने वर्णन किया है, उनके प्रति जो अभिजात दृष्टि है वो उपेक्षा की दृष्टि होती है।
जी। जी। हाँ।
तो इनकी सामाजिक आर्थिक हैसियत कभी उस पर ध्यान देता है, साथ-साथ उनके रचना पर ध्यान देता है। दूसरी तरफ जो अभिजात दृष्टि है, जो उनको उसी तरह बनाए रखना चाहती है और उनको उसी उस तरह देख के उसको कोई बेचैनी नहीं होती, उस पर कवि एक तरह से परोक्ष टिप्पणी करता है।
हम्म। जी। हम्म।
और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि आप देखें कि कविता के तीनों अंशों में क्रमशः एक अनुभव का विकास होता है और इस विकास की परिणति इस बात में होती है कि आ, हमारे भीतर भावुकता नहीं पैदा होती, हम कविता पढ़ के रोने नहीं लगते, व्याकुल नहीं होते, लेकिन हम कविता पढ़ के उद्विग्न होते हैं, हमारे भीतर बेचैनी पैदा होती है कि ऐसा क्यों है, हमें इस चीज़ को बदलना चाहिए, बेहतर बनाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी, बेचैन होते हैं। जी। वाह, क्या बात है। डॉक्टर तिवारी, आपने इन दोनों कविताओं के कठिन अंशों की जो व्याख्या की है और जो प्रश्नों के उत्तर दिए हैं वो हमारे विद्यार्थियों के लिए बहुत लाभप्रद हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
साथियों, अभी डॉक्टर अजय तिवारी ने समकालीन कवि अरुण कमल और उनकी कविताओं से जुड़े जिन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डाला है, वह हमारे विद्यार्थियों के लिए न केवल ज्ञानवर्धक और उपयोगी है, बल्कि कविता संबंधी उनकी समझ को नए आयाम और विस्तार प्रदान करता है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न, कोई जिज्ञासा हो तो आप अपने साथियों से, अपने अध्यापकों से चर्चा करें। अध्यापकों से विशेष अनुरोध के साथ कहना है कि वो पाठ पढ़ाते समय विद्यार्थियों में प्रश्नाकुलता अर्थात प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करें। चर्चा परिचर्चा के द्वारा ही उसका समाधान प्रस्तुत करने की कोशिश करें। संभव हो तो हमें भी पत्र लिखें। हमारा पता है संयुक्त निदेशक C I E T Chacha Nehru Bhavan N C E R T Shri Arvind Marg, New Delhi, एक एक शून्य शून्य एक छः। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम एक अन्य कवि और उनकी कविता के साथ फिर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।